आगे बढ़ते हैं। आज पूरा देश 26/11 हमले की पंद्रहवीं बरसी मना रहा है। पंद्रह साल पहले मुंबई में जो आतंकी हमला हुआ था, उसका दर्द आज भी हमारे मन में है। आज मुंबई में शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई। मुंबई पुलिस कमिश्नर के ऑफिस में शहीदों को समाधि स्थल पर आज विशेष कार्यक्रम रखा गया है। और इसी बीच देखिए, मन की बात में pm modi ने कहा कि मुंबई हमले में जान गंवाने वाले लोगों को मैं श्रद्धांजलि देता हूं। मुंबई आतंकी हमले में लोगों की सुरक्षा करते हुए जिन जाबाज जवानों ने जान की बाजी लगाई, उन्हें आज देश याद कर रहा है, नमन कर रहा है। मैं उन सभी जाबाजों को श्रद्धांजलि देता हूं।
26 नवंबर हम कभी भी भूल नहीं सकते हैं। आज के ही दिन देश पर सबसे जघन्य आतंकी हमला हुआ था। आतंकियों ने मुंबई को, पूरे देश को थर्रा कर रख दिया था। लेकिन ये भारत का सामर्थ्य है कि हम उस हमले से उबरे और अब पूरे हौसले के साथ आतंक को कुचल भी रहे हैं। मुंबई हमले में अपना जीवन गंवाने वाले सभी लोगों को मैं श्रद्धांजलि देता हूं। इस हमले में हमारे जो जांबाज वीरगति को प्राप्त हुए, देश आज उन्हें याद कर रहा है।